नमस्कार बच्चों, मंगल शिक्षण समिति Mangala Vidya Mandir की हिंदी शिक्षकी श्रीमती अश्विनी। बच्चों, पिछले कक्षा में हम लोग Mahatma Gandhi ji के शिक्षण के बारे में जानकारी और उनकी सच्चाई के बारे में जानकारियाँ प्राप्त कर ली थी। इतना ही नहीं, गांधी जी पाठशाला में किसी से झूठ नहीं बोलते थे और उनका स्वभाव शर्मीले स्वभाव के थे। यहाँ हम Mahatma Gandhi ji के पाठ के बारे में जानकारी प्राप्त कर ली थी। आगे की कहानी इस प्रकार से है। उससे पूर्व आप लोग अपना पुस्तक निकालिए। निकाल दिया बच्चों, तो पेज नंबर उनतीस निकालिए। मैं यहाँ पर शब्दार्थ दी हूँ, ध्यान दीजिए। कहानी इस प्रकार से है। श्रवण पितृभक्ति नाटक पढ़कर उन्होंने, उन्होंने मतलब कौन? Mahatma Gandhi ji, निश्चय किया कि मुझे भी श्रवण कुमार जैसा बनना चाहिए। हरिश्चंद्र नाटक देखकर उन्होंने सोचा कि हर एक को हरिश्चंद्र की तरह संकट सहकर भी सच्चाई का पालन करना चाहिए। उनका यह निश्चय दृढ़ हुआ। बचपन के उस सत्य प्रेम ने ही आगे उन्हें सत्य तपस्वी बनाया। अर्थात बचपन में उसे श्रवण पितृभक्ति यानी कि पिता के बारे में अपार गौरव रूप से संबोधित करते थे और उनको उनकी बात कभी भी नहीं टालते थे। श्रवण कुमार की कथन सुनकर उसको ज्ञात हुआ माता पिता ही हमारे भगवान होते हैं। वही सच है बच्चों, हमें दिखाई देने वाले माता पिता ही हमारे भगवान होते हैं। हरिश्चंद्र की नाटक देखकर उन्हें समझ में आया कि संकट आने के बाद भी हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमेशा सत्य की सहायता यानी कि सच्चाई बोलनी चाहिए, सच्चाई की राह पर हमें चलना चाहिए करके उन्होंने दृढ़ निश्चय कर लिया, जो आगे उन्हें सत्य तपस्वी बनाने की क्या हो गई, क्षमता अंदर बढ़ने लगा।
और एक घटना है, गांधी जी के भाई ने पच्चीस रुपया कर्ज लिया था। भाई के हाथ के सोने के कड़े से एक तोला सोना काटकर कर्ज चुकाया गया था। कर्ज मतलब किसी से उधारी लिया था, अपने सहपाठियों से उधारी ले लिया होगा शायद। गांधी को इस चोरी के काम से बहुत दुख हुआ, क्योंकि घर में पता नहीं था। एक पूरा तोले का खड़ा काट कर आधा पैसा उन्हें चुका दिया था। घर में तो कुछ पता नहीं था, लेकिन इस बात से गांधी जी को बहुत दुख हुआ। उन्होंने सोचा, निश्चय किया कि भविष्य में कभी चोरी नहीं करूंगा। पिता से माफ़ी मांगने की बात सोची। पिता से मैंने छुपाया है, इसीलिए मैं उनसे माफ़ी मांगूंगा करके यह बात खुद सोचने लगे। पर पिता के सामने जाने की हिम्मत न हुई। क्यों ने? क्योंकि उन्होंने छुपाया था, सच को छुपाया था, इसीलिए हिम्मत नहीं हुई। सारी घटना पत्र में लिखकर गांधी ने पिता से सजा मांगी। सजा मतलब पनिशमेंट उन्होंने मांगी। पत्र पढ़कर पिता की आंखें भर आई। आपको चित्र में दिखाई दे रहा है ना किस तरह उनके पिताजी पत्र पढ़ते हुए रो रहे हैं। गांधी जी ने हमेशा के लिए चोरी की आदत छोड़ दी। पिता के आंसू देखकर गांधी को विश्वास हो गया कि पिता ने मुझे क्षमा कर दिया है। इसीलिए उन्होंने बचपन से ही सत्य बोलने की राह पर चलने लगे। अहिंसा, सत्य और धर्म के दृढ़ निश्चय ने गांधी को महात्मा बनाया। बचपन से ही उन्हें अच्छे गुणों को अपनाकर आगे बढ़ने चले। तो बच्चे, हमें भी याद रखना चाहिए कि हमेशा सच बोलना चाहिए, सच के राह पर ही हमें चलना चाहिए। समझ में आ गया ना यह पाठ आप लोगों को? मैं एक बार ससर वाचन करती हूँ, ध्यान पूर्वक सुनिए। श्रवण पितृभक्ति नाटक पढ़कर उन्होंने निश्चय किया कि मुझे भी श्रवण कुमार जैसे बनना चाहिए। हरिश्चंद्र नाटक देखकर उन्होंने सोचा कि हर एक को हरिश्चंद्र की तरह संकट सहकर भी सच्चाई का पालन करना चाहिए। वहाँ पर पूर्ण विराम है, थोड़ा रुककर आगे बढ़ना चाहिए। उनका यह निश्चय दृढ़ हुआ। बचपन के उस सत्य प्रेम ने ही आगे उन्हें सत्य तपस्वी बनाया।
एक और घटना है, गांधी जी के भाई ने पच्चीस रुपए खर्च लिया था। भाई के हाथ के सोने के कड़े से एक तोला सोना काटकर कर्ज चुकाया गया। गांधी को इस चोरी के काम से बहुत दुख हुआ। उन्होंने निश्चय किया कि भविष्य में कभी चोरी नहीं करूंगा। पिता से माफी मांगने की बात सोची, पर पिता के सामने जाने की हिम्मत न हुई। सारी घटना पत्र में लिखकर गांधी ने पिता से सजा मांगी। पत्र पढ़कर पिता की आंखें भर आई। गांधी जी ने हमेशा के लिए चोरी की आदत छोड़ दी। पिता के आंसू देखकर गांधी को विश्वास हो गया कि पिता ने मुझे क्षमा कर दिया है। अहिंसा, सत्य और धर्म के दृढ़ निश्चय ने गांधी को महात्मा बनाया। पाठ समझ में आ गया ना बच्चों? इस पाठ में आए हुए दो तीन वाक्य प्रश्न और उत्तर दी हूँ, ध्यान दीजिए। गांधी जी पर नाटकों का क्या प्रभाव पड़ा? गांधी जी ने श्रवण पितृभक्ति नाटक देकर पितृभक्ति का पालन किया। हरिश्चंद्र नाटक देकर जीवन सत्य का आचरण किया। इस प्रकार उन पर इन दो नाटकों का गहरा प्रभाव पड़ा। गांधी जी की सत्यप्रियता कहाँ से शुरू हुई, कैसी? एक बार गांधी जी पढ़ते समय स्कूल का निरीक्षण करने एक अधिकारी आए थे। उक्त लेखन करते समय अध्यापक ने गांधी जी को सहपाठी की नकल करने को कहा, लेकिन गांधी जी ने वैसा नहीं किया। वे सत्य पर टिको रहे। यही से गांधी जी की सत्यप्रियता शुरू हुई। पिता से गांधी जी के माफ़ी मांगने के प्रसंग का वर्णन कीजिए। गांधी जी ने अपने भाई का कर्ज चुकाने के लिए चोरी की थी। तब उन्होंने अपनी गलती का विवरण लिखकर पिताजी के हाथ में रखा। उन्होंने अपने अपराध के लिए दंड देने की प्रार्थना की थी। यह तीनों प्रश्न और उत्तरों को आपको क्लास वर्क में लिखना है बच्चों। ध्यानपूर्वक मात्राएं देखकर लिखिए। समझ में आया ना? इसी तरह मैं यहाँ पर व्याकरण दी हूँ, अनुरूपतः लिखिए। यह आपको पता है, दूसरे संबंधित तीसरा पद आपको लिखना होता है। श्रवण पितृभक्ति, हरिश्चंद्र सत्यप्रियता, माफी क्षमा, दंड सजा, तिरंगा झंडा राष्ट्रध्वज, गांधी जी राष्ट्रपिता, सच्चाई, सम्मान, चोरी, दंड, अन्य लिंग रूप, पंडित, पंडिताइन, ठाकुर, ठाकुराइन, बाबू, बाबुआइन, सियारा, सियाराइनी, शोर, शेर, शेरनी, शोर नहीं वो शेर है, शेर, शेरनी। समझ में आ गया ना बच्चों? इसी तरह आप लोगों के लिए भी मैं यहाँ पर गृह कार्य दी हूँ। यह गृह कार्य आपको करना है और आप लोगों को एक प्रोजेक्ट देती हूँ, Mahatma Gandhi ji से संबंधित जो श्रवण कुमार की पितृभक्ति और हरिश्चंद्र की नाटक के ऊपर उनका भाव क्या था, उसका चित्र चिपकाकर आपको लिख कर मुझे व्हाट्सएप में भेजना है, प्रोजेक्ट बुक में लिखना है। किसका आप लोगों को चित्र चिपकाना है? श्रवण कुमार की पितृभक्ति का और हरिश्चंद्र की नाटक की कथा का। उसके नीचे Mahatma Gandhi ji का चित्र चिपकाकर उनसे संबंधित भाव के बारे में आपको लिख कर मुझे भेजना है बच्चों। समझ में आ गया ना आप लोगों को? आशा करती हूँ आज का विषय Mahatma Gandhi ji यह पाठ आपको समझ में आ गया है करके समझती हूँ। धन्यवाद।